हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों ये है हमारे पास Ultra 2 smart watch. ये वॉच जो है Apple watch ultra 2 जो है उसकी क्लोन है और इस smartwatch की अनबॉक्सिंग Review हो चुकी है, चैनल पर वो video मिल जाएगी, उसका लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन मिलेगा। इस video में हम इस smartwatch को इसकी app के साथ कैसे कनेक्ट किया जाता है ये बताएंगे। दोस्तों देरी ना करते हुए हम इस smartwatch को इसकी app के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। और दोस्तों video पसंद आए तो चैनल को subscribe ज़रूर कर देना, video को like और share भी कर देना। बॉक्स में आपको इस तरह का एक यूज़र मैनुअल मिलेगा, उसमें आपको यहाँ पर क्यूआर कोड देखने को मिलेगा। दोस्तों इसको स्कैन करने पर आपको जो है इसकी app मिल जाएगी। और अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप प्ले स्टोर से सिंपली ये वाली app प्रॉफिट इसको डाउनलोड कर लीजिए, ये प्ले स्टोर पर इजीली मिल जाएगी आपको। मैं इसको डाउनलोड कर चुका हूँ पहले ही। तो हम पहले वॉच को जो है ऑन कर लेते हैं, उसके बाद इसको जो है हम कनेक्ट करेंगे। अब हम जो है app पर आते हैं तो यहाँ पर परमिशंस अलाउ करना होगी, तो हम सारी परमिशंस को अलाउ करते हैं, वाईफाई, ब्लूटूथ, लोकेशन। अब हम जो है app में आगे बढ़ते हैं। तो वॉच को कनेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर आना होगा, देख सकते हैं यहाँ पर, और ये परमिशन मांग रहे हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको जो है स्क्रीन को पुल डाउन करना इस तरह से, और वॉच जो है सर्च होने लगेगी। आप देख सकते हैं वॉच जो है आ गई है सर्च होकर, इस पर क्लिक करेंगे, कनेक्टिंग शुरू हो चुकी है। वॉच जो है कनेक्ट हो चुकी है और साथ ही ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के लिए पॉपअप आ गया है। यहाँ से भी हम पेयर कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए ब्लूटूथ सेटिंग में जाकर कनेक्ट करके दिखाऊंगा किस तरह से कनेक्ट करना है। यहाँ पर हम ब्लूटूथ में जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं पेयर डिवाइस पर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं पेयर करने का ऑप्शन आ गया है, पेयर पर क्लिक करेंगे। वॉच जो है सर्च होकर आ गई है Ultra 2, इस पर क्लिक करेंगे और पेयरिंग जो है शुरू हो गई है। और आप देख सकते हैं वॉच जो है कनेक्ट हो गई है। तो कनेक्ट करने में इतना ही टाइम लगता है दोस्तों, काफ़ी इजीली कनेक्ट तो हो जाती है। और इसके अलावा app की बात करें सेटिंग्स की, तो ज़्यादा कुछ कंट्रोल इसमें मिलते नहीं हैं, बेसिक फीचर्स हैं। वॉच को फाइंड करने का ऑप्शन है, आप अपनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। दोस्तों इस वॉच में वॉलपेपर चेंज करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ डायल सेटिंग, तो यहाँ पर दिखा रहा है डिवाइस not support, तो ये चीज़ इसमें ठीक नहीं है। आपको जो वॉलपेपर्स इसमें मिलते हैं वही यूज़ कर सकते हैं। अलग से जैसे वॉच में app के ज़रिए डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलता है वो इसमें नहीं है, तो ये ठीक नहीं है। तो दोस्तों बाकी चीज़ें जो हैं अगर आपको डिटेल जानना है इसके बारे में तो इसके लिए आपको जो है Review की video देख लें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। उस video को देख के इसके features के बारे में जान सकते हैं, क्या-क्या मिलता है इसमें, क्या नहीं मिलता है। तो दोस्तों video को यहीं पर ख़त्म करते हैं और video पसंद आई हो तो चैनल को subscribe करें, video को like और share करें।